आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टमाटर और बेसन से बनने वाली एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। शायद ही आपने ये कभी रेसिपी पहले ट्राई की हो। तो चलिए फिर देर किस बात की स्टार्ट करते हैं टेस्टी डिलीशियस रेसिपी। तो सबसे पहले गैस पर एक पैन रखें और इसमें आप दो चम्मच ऑयल डाल दें। ऑयल जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच ज़ीरा डाल दें और इसमें एक चौथाई चम्मच राई डाल दें। गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। ज़ीरा और राई को तड़कने देते हैं। थोड़ा सा इस तरीके से भून लेते हैं इन्हें। और जब जीरा और राई तड़कने लग जाएं तब आप इसमें डाल दें प्याज। तो एक बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह बारीक कट करके डाला है मैंने। प्याज को हल्का सा हमें भून लेना है। तो लगातार चलाते हुए प्याज को भून लीजिए। और जब प्याज इस तरीके से हल्का सा भुन के तैयार हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे लहसुन। तो मैंने यहाँ आठ से दस लहसुन की कलियों को बारीक कट करके डाला है। साथ ही इसमें जा रहा है एक चम्मच अदरक अदरक को घिस के डाला है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है इसके अंदर। और ये हम इसमें डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच हींग। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इन्हें भी हम प्याज के साथ हल्का सा भून लेंगे। तो बस ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम मीडियम रखें, हाई फ्लेम ना रखें। तो यहाँ पर ये देखिए, जो सारी चीज़ें हैं भुन के तैयार हो गई हैं, इससे ज़्यादा डार्क इन्हें हमें नहीं करना है। तो बस इस स्टेज पर अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ टमाटर। तो ये मैंने तीन टमाटर को इस तरीके से रफली कट करके लिया है। टमाटर डालने के बाद इन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से आपको ऐसे मिक्स करना है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें जा रहा है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच जाएगा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चौथाई चम्मच यानी कि एक चम्मच से थोड़ा कम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। सारे मसालों को बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें मिक्स करेंगे। और अब आपको इसे बहुत ही अच्छे से कुक करना है। ये जो टमाटर है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाने चाहिए, तब तक आप इसे कुक करें। अब मैं इसे ढाई तीन मिनट के लिए कवर कर दूंगी ताकि से जो टमाटर हैं वो बहुत ही जल्दी और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। अब ढाई तीन मिनट के करीब हो चुके हैं तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ और टमाटर को हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। जब मैंने इस तरीके से दबा रही हूँ तो टमाटर आसानी से दब रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ये जो टमाटर हैं इन्हें बहुत ही अच्छे से मैश कर लेना है। सारे टमाटर को मैश करने के बाद इसे अच्छी बाइंडिंग देने के लिए और टेस्ट को बढ़ाने के लिए अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन। तो ये मैंने लिया है फोर टेबल स्पून बेसन और ये बेसन इसमें डाल दिया है। अब हम इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसे गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखते हुए बहुत ही अच्छे से पकाएंगे, भूनेंगे। तो यहाँ पर आपको इसे काफ़ी देर तक इस तरीके से दबा दबा कर भूनना है ताकि इसे बेसन अच्छे से भुन जाए, इसमें कच्चेपन की बिल्कुल भी स्मेल ना रहे। तो यहाँ पर आपको अच्छे से इसे मिक्स करना है और इस तरह इसे दबा दबा कर भूनते भी जाना है। आप चाहें तो बेसन को पहले से भून कर फिर इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने साथ में ही इस तरह बेसन को भून लिया है। और ये देखिए जो हमारी टमाटर वाली स्टफिंग है, इसे अच्छी बाइंडिंग मिल चुकी है बेसन से और ये एक डो फॉर्म में आ चुका है। तो इस स्टेज पर अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। एक चौथाई चम्मच इसमें गरम मसाला डाल दिया है। एक चौथाई चम्मच जा रहा है आमचूर पाउडर, क्योंकि हमने टमाटर यूज़ किए हैं इसलिए आमचूर पाउडर कम डालना है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। मिक्स कर देते हैं सभी चीज़ों को और बहुत ही टेस्टी सी ये स्टफिंग तैयार हो गई है। एकदम यूनिक, न्यू और टेस्टी nashta recipe है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर अब सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसे आप एक अलग बर्तन में निकाल कर ठंडा कर लें। और अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। एक बड़े बोल में मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। आप चाहें तो इस नाश्ता को मैदा से भी तैयार कर सकते हैं, बट मैं गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब नाश्ता को बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने इसमें डाला है एक चौथाई कप बेसन। एक कप गेहूं के आटे में एक चौथाई कप बेसन काफ़ी होगा। एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दें अजवाइन, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच कलौंजी डाल दिया है। एक चम्मच ली है कसूरी मेथी, इसे हाथों से इस तरीके से क्रश करते हुए डालेंगे, इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। अब इसमें जाएगा नमक, तो तीन चौथाई चम्मच इसमें नमक डाल दिया है। एक चम्मच से कम डाला है नमक, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालें। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को आपको मिक्स कर लेना है। अब ये मैंने लिया है घी, एक चम्मच घी डाल दिया है। आप चाहें तो घी की जगह ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये देखिए घी को बहुत ही अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है और बस अब आपको इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इसका डो लगाकर तैयार कर लेना है। ये जो डो है बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना। जिस तरह का डो नॉर्मली आप चपाती के लिए तैयार करते हैं उससे हल्का सा हार्ड डो तैयार कर लें। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और अच्छी तरीके से गूंथ कर आपको ये डो लगाकर तैयार कर लेना है। मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से गूंथ कर आटे को लगाकर तैयार कर लिया है। देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है ये और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है। तो बस इसी तरह का डो हमें इस नाश्ता के लिए चाहिए। तो इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रख देते हैं और 10 मिनट बाद हम इससे नाश्ता बनाएंगे। तो अब इस डो को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। तो एक बार फिर से आपको इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए और गूंद लेना है। इसे अच्छा स्मूथ बना लेना है।
और अब इससे आप लोइयाँ तैयार कर लें। तो एक थोड़ी बड़ी सी लोई तैयार करेंगे। नॉर्मली जैसी आप चपाती के लिए लोई तैयार करते हैं ना, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई तैयार करें। तो चलिए अब चलते हैं अगले प्रोसेस पर। तो ये हमने प्लेटफॉर्म पर लोई रखी है और इसके ऊपर थोड़ा सा हमने घी लगा लिया। आप घी ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं और इसे हम बेल लेते हैं। यहाँ पर हमें सूखा आटा वगैरह नहीं लगाना है, इस तरह घी या ऑयल लगाकर इसे बेलें। तो यहाँ पर ये देखिए आप, एक बड़ी सी मैंने ये चपाती बेलकर तैयार कर ली है। इसे थोड़ा सा पतला रखा है, बहुत ज़्यादा मोटा इसे नहीं रखेंगे। अगर ये थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस ध्यान रखिए कि इसे पतला बेलें और सभी तरफ से एक जैसा बेलें। तो यहाँ पर एक बड़ी सी चपाती बेलने के बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब ऑयल लगाने के बाद जो हमने टमाटर और बेसन की स्टफिंग तैयार की थी वो हमें इसके ऊपर इस तरीके से लगानी है और पूरी चपाती के ऊपर इसे हम फैला देंगे। इस तरीके से इसे स्प्रेड कर देंगे। ये देखिए जो पूरी चपाती थी ना उसे हमने स्टफिंग से कवर कर दिया है। बहुत ही टेस्टी और यूनिक नाश्ता बनके तैयार हो रहा है। आप इस नाश्ता को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर में सबको ये बेहद पसंद आएगा। अब इस तरीके से इसे फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ और बस इसे हम रोल करते जाएंगे। स्टफिंग को अंदर कवर करते जाएंगे और इस तरीके से इसे घुमाते जाएंगे। थोड़ा टाइट रोल बनाएंगे, इस तरह बहुत ही आसानी से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। बस ऐसे रोल करते जाएं। और ये देखिए हमने रोल तैयार कर लिया। अब इस तरीके से इसे हाथों से रोल करेंगे ताकि इसे ये अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। अब ये जो साइड्स हैं इन्हें भी हम इस तरह बंद कर देंगे। अब ये हमारा रोल तैयार हो चुका है। अब इसे कट करेंगे तो पहले दोनों तरफ से थोड़े-थोड़े हिस्से को निकाल देंगे और बस इन्हें अब आप कट करें। तो यहाँ पर ये देखिए मैं बहुत बड़े-बड़े पीसेस कट नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो थोड़े बड़े या छोटे पीस अपने अकॉर्डिंग कट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से आपको इसे कट कर लेना है और इसे कट करने के बाद इस तरीके से आपको पीस को उठाना है और इधर खुली वाली साइड की तरफ से इसे रखना है और हथेली से इसे दबा देना है। फिर से दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके से रखेंगे और इसे हथेली से हम दबा देंगे। दोनों तरफ से जिधर से भी आप रखना चाहें ना उधर से रखें, बट खुली हुई साइड से रखें। ये देखिए इस तरह रखेंगे और ऐसे दबाएंगे। बस बहुत ही बढ़िया लेयर्ड वाला ये नाश्ता तैयार हो जाएगा। तो सारे पीसेस को आपको ऐसे ही तैयार करना है। एक बड़ी सी चपाती बनाते जाएं और इस तरीके से फिर तैयार करते जाएं। अब हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। तो गैस पर ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था, गैस का फ्लेम मीडियम रखा है और ये पीसेस हमें इस तरीके से इस पैन में डाल देने हैं। एक तरफ से लगभग एक मिनट के लिए सिकने देते हैं और उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे।
तो यहाँ पर अब मैं इन्हें पलट रही हूँ। देखिए कलर जो है वो हल्का सा चेंज हो चुका है। सारे पीसेस को आपको सावधानी से पलट देना है। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ। अब दूसरी तरफ से भी लगभग एक मिनट तक सिकने दें और उसके बाद अलट पलट कर सभी तरफ से अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक इसे आपको शैलो फ्राई करना है। बहुत ही टेस्टी लेयर्ड वाला चटपटा बहुत ही यूनिक नाश्ता है। इसे आप अपने घर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस नाश्ता को आप कभी भी बहुत ही आसानी से घर में उपलब्ध चीज़ों से ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब इसका कलर बहुत ही बढ़िया आ चुका है, बहुत ही अच्छा क्रिस्पी करारा हमें नाश्ता ये दिखाई दे रहा है। तो बस इन्हें हम निकाल लेते हैं और दूसरा बैच भी हमें इसी तरीके से शैलो फ्राई कर लेना है। अब इस नाश्ता को आप गर्मा गर्म सर्व करें। आप इसे सॉस या चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं। अगर आपको ये टेस्टी नाश्ता पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। अब मैं आपको इसे तोड़कर दिखाऊंगी कि नाश्ता कितना ज़्यादा क्रिस्पी है और काफ़ी सारी लेयर इसके अंदर बनके तैयार हुई हैं।
ये देखिए, एकदम परफेक्ट। तो आप इसे कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।